नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम ज्योग्राफी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि हमारे आने वाले एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण हैं। इनकी pdf के लिए आप हमारे telegram group या WhatsApp group को ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। दोस्तों क्वेश्चंस आपको बाइलिंगुअल हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में अपीयर होंगे। शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है, which of the following mountains is called five treasures of great snow? तो five treasures of great snow किस पर्वत को कहा जाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कंचनजंगा पर्वत को। तो दोस्तों कंचनजंगा पर्वत जो है थर्ड हाईएस्ट माउंटेन है विश्व का और इंडिया का सबसे ऊंचा पर्वत है। यह हिमालय रेंज के अंतर्गत आता है और समुद्र तल से इसकी ऊंचाई है 8586 मीटर। ठीक है, तो इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कंचनजंगा पर्वत। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस बायोम में पेड़ नहीं है? Which of the following biomes does not have a tree? तो दोस्तों बायोम क्या होता है? तो बायोम दोस्तों जैव क्षेत्र या इकोसिस्टम हम जिसे बोलते हैं। और टुंड्रा प्रदेशों में दोस्तों जो है वो पेड़ नहीं होते हैं। टुंड्रा प्रदेश जो है दोस्तों ऐसे ठंडे क्षेत्र होते हैं जहाँ पर साल भर बर्फ़ जमी रहती है और यहाँ का तापमान जो है वो जीरो डिग्री सेल्सियस से भी कम होता है। तो कम टेम्परेचर के कारण जो है यहाँ पर पेड़ नहीं उग पाते हैं। मेनली जो टुंड्रा प्रदेश होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं दोस्तों, आर्कटिक टुंड्रा, अंटार्कटिक टुंड्रा और अल्पाइन टुंड्रा। तो इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत की सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला है? Which of the following is the oldest mountain range in India? दोस्तों जो अरावली पर्वत रेंज है वो इंडिया की सबसे पुरानी माउंटेन रेंज है। ये दोस्तों राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली और गुजरात स्टेट में लाई करती है। ठीक है, और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि अरावली रेंज की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दोस्तों अरावली रेंज की सबसे ऊंची चोटी है गुरु शिखर पीक। ठीक है, कौन सी है? गुरु शिखर पीक जो है वो अरावली रेंज की सबसे ऊंची चोटी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत का सबसे कम ऊंचाई वाला क्षेत्र कौन सा है? Which of the following is the lowest altitude region of India? तो दोस्तों कुट्टानाथ केरल, ठीक है, कुट्टानाथ केरल में प्रेजेंट है, जो कि इंडिया का सबसे कम ऊंचाई वाला लोएस्ट एल्टीट्यूड रीजन है। यह समुद्र तल से यानी कि सी लेवल से 2.2 मीटर नीचे लाई करता है। ठीक है, तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए कुट्टानाथ, जो कि केरला स्टेट में प्रेजेंट है।
भारत के स्थलाकृतिक मानचित्र किस संगठन द्वारा बनाए जाते हैं? तो जो दोस्तों मैप्स होते हैं इंडिया के map, topographical map of India are made by which organisation? तो सर्वे ऑफ इंडिया यानी कि भारतीय सर्वेक्षण, ऑप्शन नंबर बी, इनके द्वारा जो है दोस्तों मैप बनाए जाते हैं। इसका हेडक्वार्टर देहरादून उत्तराखंड में स्थित है। और यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो सर्वे ऑफ इंडिया है वो किस मंत्रालय यानी कि किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है? तो ministry of science and technology, जिसके की मंत्री हैं हर्षवर्धन। ठीक है दोस्तों, यह किसके अंतर्गत आता है? Ministry of science and technology के अंतर्गत। और जो दोस्तों सर्वे ऑफ इंडिया का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर होता है या इसका जो चेयरमैन होता है उसे हम बोलते हैं सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, क्या बोलते हैं? Surveyor general of India. अभी प्रेजेंट में सर्वेयर जनरल ऑफ इंडिया कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल गिरीश कुमार। ठीक है, लेफ्टिनेंट जनरल गिरीश कुमार। तो करंट अफेयर्स की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला प्रश्न है, मालवा पठार मुख्य रूप से किन राज्यों में स्थित है? The Malwa plateau is mainly located in which state? तो दोस्तों मालवा का पठार जो है वो तीन राज्यों में मुख्यतः प्रेजेंट है, मध्य प्रदेश, गुजरात एंड राजस्थान में। तो मध्य प्रदेश, गुजरात और राजस्थान, इन तीन राज्यों में लाई करता है मालवा प्लेट्यू या मालवा का पठार। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर है। सिंधु नदी किस पर्वत श्रेणी से निकलती है? तो दोस्तों जो इंडस रिवर है originate from which mountain range? तो इंडस जो नदी है दोस्तों वह कैलाश रेंज से निकलती है और मेनली कैलाश रेंज के नॉर्दर्न स्लोप से निकलती है। तो एग्जाम में इस प्रकार के क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं क्योंकि स्टूडेंटों को पता होता है कि वह कैलाश श्रेणी से निकलती है, लेकिन किस ढलान से निकलती है? ये उत्तरी ढलान से निकलती है। ठीक है, और तिब्बत के पठार के निकट मानसरोवर लेक इसका जो है ओरिजिनेशन सेंटर है। ठीक है दोस्तों, और ये तीन देशों में बहती है, एक तो चाइना यानी कि तिब्बत में, और इंडिया और पाकिस्तान में बहती है, और अंत में अरब सागर में गिर जाती है। और पाकिस्तान की राष्ट्रीय नदी है सिंधु। ठीक है, पाकिस्तान की राष्ट्रीय नदी भी है सिंधु या इंडस। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना स्वतंत्र भारत की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना है? Which of the following project is the first multipurpose river valley project of independent India? तो दोस्तों दामोदर घाटी परियोजना या दामोदर वैली प्रोजेक्ट जो है वो इंडिपेंडेंट इंडिया का first river multipurpose river valley project था, जो कि दामोदर रिवर पे 1948 में स्टार्ट हुआ। और दामोदर रिवर को दोस्तों एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि सौरो ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहा जाता है। तो इसका आंसर है option number A, Damodar valley project. अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पठार को कैनेडियन शील्ड के नाम से जाना जाता है? Which of the plateau is known as Canadian shield? तो दोस्तों लॉरेंटियन पठार को या लॉरेंटियन प्लेट्यू को कैनेडियन शील्ड के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर को जुड़वा शहर कहा जाता है? Which of the following cities are called twin cities? तो हैदराबाद और सिकंदराबाद को दोस्तों ट्विन सिटीज़ या जुड़वा शहर भी कहा जाता है। और यहाँ से एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि हैदराबाद किस नदी के तट पर बसा हुआ है? हैदराबाद किस नदी के तट पर बसा हुआ है? तो दोस्तों हैदराबाद जो है वो मूसी रिवर के तट पर बसा हुआ है। कौन सी नदी? मूसी नदी के तट पर बसा हुआ है। इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, हैदराबाद और सिकंदराबाद को। भारत में सबसे दक्षिणी पर्वतमाला का नाम क्या है? What is the name of southern most hill range in India? तो दोस्तों जो भारत का दक्षिणतम हिल रेंज है उसको बोलते हैं कार्डामम हिल्स। ठीक है, कार्डामम हिल्स उसके बोला, बोला जाता है और इसका दूसरा नाम है येला माला पर्वत श्रृंखला। येला माला दोस्तों इसे कार्डामम, कार्डामम हिल्स इसलिए बोला जाता है क्योंकि यहाँ का क्लाइमेट जो है इलायची की पैदावार के लिए उपयुक्त माना जाता है और यह केरला और तमिलनाडु में प्रेजेंट है यह पर्वत श्रृंखला और समुद्र तट से दो हज़ार छह सौ पचानवे मीटर का इसका एलिवेशन है। ठीक है, यानी कि इसकी ऊंचाई है दो हज़ार छह सौ पचानवे। अगला प्रश्न है, भारत का निम्नलिखित में से कौन सा हिस्सा गर्मियों में पहला मानसून प्राप्त करता है? तो फर्स्ट मानसून जो आता है तो वो किस पार्ट में आता है? तो दोस्तों वेस्टर्न घाट्स ऑफ केरला में फर्स्ट मानसून आता है गर्मियों का। ठीक है, तो ये क्वेश्चन बार बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, इसको आप याद रखिए कि गर्मियों में पहला मानसून वेस्टर्न घाट्स में आता है। दोस्तों अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी, किस भारतीय प्रायद्वीपीय नदी का सबसे बड़ा बेसिन है? तो दोस्तों बेसिन क्या होता है? बेसिन यानी कि भूक्षेत्र या जल ग्रहण क्षेत्र हम इसको हिंदी में बोलते हैं, जहां तक नदी जो रिवर होती है या जो उसकी सहायक नदियां होती हैं उनका पानी प्रवाहित होता है। ठीक है, जिस क्षेत्र तक उसे बेसिन बोला जाता है। तो पेनिनसुलर रिवर यानी कि जो प्रायद्वीपीय भारत है, नीचे का इंडिया के साउदर्न साउथ का हिस्सा, तो प्रायद्वीपीय भारत में, आ, में किस नदी का सबसे बड़ा बेसिन है? तो प्रायद्वीपीय भारत में दोस्तों गोदावरी नदी का सबसे बड़ा बेसिन है। ठीक है, अगर बात करेगा कि भारत में कौन सी नदी का सबसे बड़ा बेसिन है तो पूरे भारत में गंगा नदी का सबसे बड़ा बेसिन है, लेकिन प्रायद्वीपीय भारत में गोदावरी नदी का सबसे बड़ा जल ग्रहण क्षेत्र या बेसिन है। Option number C Godavari is right answer. ये क्वेश्चन आप बहुत इंपॉर्टेंट है, सुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिए। अगला प्रश्न है, पुणे किस शहर के किनारे स्थित है? Pune is located near which river? तो दोस्तों पुणे जो है वो मूथा रिवर के किनारे पे स्थित है। ठीक है, और मूथा रिवर कहाँ गिरती है? Mutha river bay of Bengal में गिरती है। ठीक है, कहाँ गिरती है? बे ऑफ बंगाल में। तो इसका आंसर है option number A Mutha river.
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को दक्षिण गंगा नाम दिया गया है? तो दक्षिण गंगा किस नदी को बोला जाता है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप याद कीजिए। तो दक्षिण गंगा दोस्तों बोला जाता है गोदावरी नदी को। और यहाँ से एक क्वेश्चन इससे मिलता जुलता क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा। दक्षिण की गंगा, ये तो दक्षिण गंगा है ना, तो दक्षिण की गंगा किस नदी को बोला जाता है? तो दक्षिण की गंगा दोस्तों कावेरी नदी को बोला जाता है। और दक्षिण गंगा किसे बोला जाता है? गोदावरी को। और दक्षिण की गंगा किसे बोला जाता है? कावेरी को। ठीक है, ये बात आप यहाँ से याद रखेंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के प्रश्न। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दो, आप लोग लाइक नहीं करते हो, ठीक है, तो एटलीस्ट जितने व्यू आते हैं उतने आप लोग लाइक भी कर दिया करो और इसको अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। Thank you, have a nice day.